नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, UPSSSC ने एक नोटिस जारी की है और वो नोटिस जिसका कि आठ महीने से छात्र इंतजार कर रहे थे, वो नोटिस जारी कर दी है। बीडीओ यानी कि ग्राम विकास अधिकारी के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। तो इस नोटिस से ही बवाल मच गया है, छात्र बहुत परेशान हो चुके हैं। दो मार्च के धरने की तैयारी पहले से की जा रही है और वो धरना पोस्टपोन नहीं होगा। लखनऊ चलो अभियान छात्रों का जारी है। छात्र आयोग की कार्यशैली से बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और आपको दिखाते हैं कि इसमें जो है बहुत से छात्रों को डीवी के लिए बुलाया गया है, तो उनमें क्या विसंगतियां हैं उस नोटिस में। दोस्तों, कल आयोग ने ये नोटिस जारी की और इस नोटिस का इंतज़ार काफ़ी दिन से छात्र कर रहे थे। ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी एवं समाज कल्याण पर्यवेक्षक सामान्य चयन के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कितने पदों पर भर्ती होनी थी? उन्नीस सौ तिरपन। नोट कीजिएगा, उन्नीस सौ तिरपन पदों पर भर्ती होनी थी। उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया था और इसमें जो समय दिया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, बारह मार्च से लेके दो जून का समय दिया गया है, यानी कि तीन महीने तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा। पंद्रह सौ छात्रों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। लिस्ट यहाँ पे दी गई है पंद्रह सौ तिरपन। उन्नीस सौ तिरपन में से पंद्रह सौ तिरपन का केवल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है और पंद्रह सौ तिरपन छात्रों की लिस्ट दी गई है नीचे और तीन महीने का समय आयोग ले रहा है इस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो एक हिसाब से दो मार्च को जो धरना प्रस्तावित है उस धरने को रोकने के लिए ये लॉलीपॉप है छात्रों के लिए। और मैं पहले भी आपको बता चुका था वीडियो के माध्यम से कि इस धरने को रोकने के लिए आयोग दो तीन कदम उठाएगी। उसी श्रृंखला में पहला कदम उठाया युवा कल्याण अधिकारी वाला रिजल्ट। और मैंने ये भी आपको बताया था कि दो वो इसे उनतीस मार्च को, वो उनतीस उनतीस फरवरी को, सॉरी उनतीस फरवरी को एक और बड़ा धमाका आयोग करने जा रहा है। और देखिए उनतीस फरवरी को आयोग ने ये लिस्ट जारी कर दी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की, जिससे कि जो प्रभावित छात्र हैं वो इस धरने से दूर रहे हैं। आपको मालूम है कई बार धरना किया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वीडियो के छात्रों ने, तो जो सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं वो इस धरने में आते थे। लेकिन इस बार ये रिजल्ट नहीं आ रहा, नोटिफिकेशन नहीं आ रहा, कोई एग्जाम नहीं हो रहा, इन सबको मिलाकर बहुत सारे छात्र धरने में आने वाले थे। तो उनका अभियान लखनऊ चलो वो अभी भी है और दो तारीख को धरना होगा।
अब यहाँ पे देखिए, एक यहाँ पे पॉइंट नंबर आप टू देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। अभ्यर्थियों को यह भी सूचित किया जाता है कि निर्धारित तिथि को अभिलेखादि के परीक्षण हेतु यदि कोई अभ्यर्थी अनुपस्थित रहता है तो उसे पुनः अवसर नहीं प्रदान किया जाएगा। क्यों नहीं पुनः अवसर प्रदान किया जाएगा? जब सभी परीक्षाओं में पुनः अवसर दिया जाता है, तीन महीने तक आप डीवी करवा रहे हैं, अगर किसी डेट में कोई किसी छात्र को कोई प्रॉब्लम है तो उसको दोबारा अवसर क्यों नहीं देंगे? ये तो एक ज़बरदस्ती की नोटिस है। तीसरे पॉइंट पे आते हैं। ऐसे समस्त अवशेष अभ्यर्थी जिनके अनुक्रमांक आयोग की अधिसूचना संख्या 83 बाई टू कंप्यूटर अनुभाग 12 2018 दो परीक्षा 2018 दिनांक 28 अगस्त 2019 में सम्मिलित थे, परंतु उक्त सूची में सम्मिलित नहीं है। उन्हें सूचित किया जाता है कि उनके संबंध में आयोग द्वारा जांच कार्यवाही प्रचलित है तथा जांच पूरी होने के उपरांत उनके अभिलेखादि परीक्षण का कार्यक्रम यथास्थिति पृथक से सूचित किया जाएगा। मतलब जो रिजल्ट जारी किया गया था उसमें जो छात्र चयनित थे वो सबके सब खुश ना हो जाए, वो अपना रोल नंबर पहले नीचे दी गई लिस्ट में पंद्रह सौ तिरपन की लिस्ट में सूची वन में चेक करें। अगर उनका इस लिस्ट में नाम है तो ही उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। कई लोग जो सिलेक्टेड थे उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से बाहर किया गया है। तो इस न्यूज़ ने छात्रों में बवाल मचा दिया है। ये देखिए आपका ये यहाँ पे दिया गया पूरा पूरा लिस्ट है ये, और लिस्ट के लास्ट में एक प्रोफार्मा इन्होंने दिया हुआ है, जिस प्रोफार्मा को आपको भरना है पोस्ट प्रेफरेंस के लिए। तो आइए उसको देख लेते हैं। ये प्रोफार्मा है, देखिए यहाँ पे दिया गया है। रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर मांगा गया है, जन्मतिथि मांगी गई है, नाम मांगा गया है, और वरीयता जो कि इनको ऑनलाइन भरवानी चाहिए, ये ऑफलाइन भरवा रहे हैं, पता नहीं कैसे करेंगे। और इसमें इन्होंने ग्राम पंचायत अधिकारी, ग्राम विकास अधिकारी, समाज कल्याण पर्यवेक्षक, तीनों की वैकेंसी दी गई है, वरीयता मांगी गई है। अगर छात्र इसको वन रखना चाहते हैं, इसको टू रखना चाहते हैं, इसको थ्री रखना चाहते हैं, तो इस हिसाब से इनको भर के देना है। और अगर छात्र इसको वन, इसको टू, इसको थ्री रखना चाहते हैं तो इस तरह से भर के देना है। मतलब छात्रों की जो भी प्रेफरेंस है उसको उसके हिसाब से इसमें भर के देना है। तो दोस्तों एक ये जो नोटिस जारी की गई है अपने आप में एक विवाद खड़ा करती है, क्योंकि सभी सेलेक्टेड को डीवी के लिए नहीं बुलाया गया। एक बार डीवी छूट गई तो दोबारा डीवी नहीं होगी, तीन महीने तक आपकी डीवी होगी, इतना लंबा टाइम दिया गया है। तो ये सब जो है आयोग की कार्यशैली पर प्रश्न खड़ा करती है। अब आयोग की कार्यशैली जब प्रश्न चिन्ह उस पर लगता है तो छात्र अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरते हैं। दो मार्च का धरना अब देखना है कि किस प्रकार से होता है दो मार्च का धरना और कितनी तादाद में छात्र पहुंचते हैं और क्या ये धरना सफल होगा या असफल होगा। तो दोस्तों, ये थी इस वीडियो की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।